Python कम्युनिटी में एक सबसे ज़्यादा पूछे जाने वाला सवाल है कि एक end to end web application को सिर्फ Python का इस्तेमाल करके कैसे बनाया जा सकता है। आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को एक ऐसे ही टूल के बारे में बताऊंगा जिसकी सहायता से आप लोग end to end web application Python की सहायता से बना सकते हैं विद नो कॉम्प्रोमाइज। आप लोग डेटाबेस भी यूज कर सकते हैं, आप बैकएंड भी यूज कर सकते हैं और बहुत ही स्ट्रॉन्ग लॉजिक आप लोग लिख सकते हैं। इस वीडियो में ये सारी चीजें मैं कवर करने वाला हूँ। चलते हैं कंप्यूटर स्क्रीन में, लेट्स गेट स्टार्टेड। तो सबसे पहला काम जो मैं करने वाला हूँ वो है anvil डॉट वर्क्स पे जाऊंगा और anvil डॉट वर्क्स पे जाने के बाद anvils के लिए साइन अप करूंगा। तो मैं anvil, anvil डॉट वर्क्स पे जाऊंगा और जैसे ही मैं anvil डॉट वर्क्स पे जाऊंगा आप लोग यहाँ पर देख सकते हो कि स्टार्ट बिल्डिंग का ऑप्शन मेरे सामने आ रहा है। तो ये जो स्टार्ट बिल्डिंग का ऑप्शन है इसको मैं खोलने वाला हूँ और स्टार्ट बिल्डिंग पे क्लिक करने के बाद ये मुझसे पूछेगा कि भाई अकाउंट बना लो और अपनी वेब ऐप बनाना शुरू करो, ठीक है। तो यहाँ पर मैं साइन इन विद गूगल करूँगा क्योंकि मेरे लिए वो सबसे ज़्यादा कन्वीनियंट है और यहाँ पर अपने अकाउंट से मैं साइन इन कर दूँगा और मेरे हिसाब से I am signed in, ठीक है। तो मैं यहाँ पर अभी साइन इन हो चुका हूँ जैसे कि आप लोग देख सकते हैं। और साइन इन होने के बाद जो अगला स्टेप मेरे लिए होने वाला है वो है एक ब्लैंक ऐप को बनाना। अब यहाँ पर बहुत सारी टेम्पलेट्स मिल जाती हैं आपको, अगर आप लोग इन टेम्पलेट्स को यूज़ करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। जैसे कि अगर आपको एक स्टैटिक साइट बनानी है तो स्टैटिक साइट के लिए एक यहाँ पर टेम्पलेट दी हुई है। उसी के साथ साथ अगर आप लोग ऑनलाइन शॉप बनाना चाहते हैं उसके लिए टेम्पलेट दी हुई है। तो इन टेम्पलेट्स को भी आप लोग एक्सप्लोर कर सकते हैं। बट यहाँ पर ब्लैंक ऐप पर जैसे ही आप लोग क्लिक करेंगे वैसे ही आपको एक ब्लैंक ऐप देखने को मिलेगी। अब इसमें भी बहुत सारे आप लोगों को जो है थीम्स मिलते हैं कि किस तरह की ऐप आप लोग बनाना चाहते हैं। मैं यहाँ पर मटेरियल डिज़ाइन थ्री का इस्तेमाल करूँगा। anvil की सहायता से ऐप बनाने का एक सबसे बड़ा फ़ायदा ये है कि यार सिर्फ Python अगर आपको आती है, Python Python से आप लोग अपनी वेब ऐप बना सकते हो। बहुत सारे लोग हैं जो Web Development में आना चाहते हैं। हालांकि Web Development आप ज़रूर सीखें, H T M L, C S S, JavaScript ये सब सीखना बिल्कुल गलत नहीं है, बट सिंपल वेब ऐप सिर्फ Python की शक्तियों का इस्तेमाल करते हुए अगर आपको बनाना है, Anvil is the thing for you, ठीक है। तो यहाँ पर जैसे कि आप देख सकते हैं कि आ, मैं यहाँ पर आ चुका हूँ और इस ऐप का नाम एम थ्री ऐप वन है। तो सबसे पहले तो मैं यार अपनी ऐप का नाम चेंज करूँगा और इसका नाम मैं रखने वाला हूँ मेंबरशिप फॉर्म। तो मैं एक मेंबरशिप फॉर्म बनाने वाला हूँ सिंपल सा, जिससे कि मैं आप लोगों को बताऊंगा कि डेटाबेस में इस फॉर्म के डेटा को किस तरह से आपको डालना है। आइडियली ये काम अगर आप लोगों को करना पड़ गया, let us say H T M L, C S S, JavaScript, या मैं एक बैकएंड एज्यूम करता हूँ नोड जे एस की सहायता से, तब आप लोगों को आना पड़ेगा नोड जे एस में, MongoDB से कनेक्ट करना पड़ेगा, या जिस भी डेटाबेस को आप इस्तेमाल करना चाहते हैं वो आपके ऊपर है, उससे कनेक्शन करना पड़ेगा। कनेक्शन करने के बाद आप आ, ये लिखोगे कि किस तरह से आप लोग अपनी ऐप में डेटा डालोगे, बैकएंड लिखना पड़ेगा, डिप्लॉय करनी पड़ेगी ऐप, एक लंबा प्रोसेस है, ठीक है। तो मैं तो कहूँगा अगर आपको आपका जो टारगेट है वो एक सिंपल सी फॉर्म ऐप टाइप की कुछ है तो anvil का इस्तेमाल आप लोग कर सकते हो। और अगर आपको Python आती है, सबसे बड़ी चीज़ सिर्फ Python आती है, anvil का इस्तेमाल कर सकते हो, बैकएंड भी बना सकते हो, फ्रंट एंड कोड भी लिख सकते हो। दिखाता हूँ कैसे। तो मैं यहाँ पर join our gym for fitness, ठीक है, मान लो ये जिम की मेंबरशिप का एक फॉर्म है और यहाँ पर लिखा है join our gym for your personal fitness, ठीक है। अब यहाँ पर एक डिस्क्रिप्शन दे देता हूँ, जिम मेंबरशिप वेबसाइट। अब आप यहाँ पर जो है आपका लोगो भी डाल सकते हो, यहाँ पर इमेज चेंज कर सकते हो। मैं इसको ऐसे ही रहने देता हूँ और यहाँ पर आ जाता हूँ अपनी ऐप में। अब यहाँ पर जैसे कि आप देख सकते हो मेरे पास एक टूल बॉक्स है राइट साइड में, फिर यहाँ पर मेरे पास फॉर्म है, यहाँ पर काफ़ी चीज़ें मुझे देखने को मिल रही हैं। सिंपली मैं ड्रैग एंड ड्रॉप करके अपने यूआई को बना सकता हूँ। Let me show you how. तो यहाँ पर पहली चीज़ जो मैं करना चाहूँगा वो ये है कि यहाँ पर जो टेक्स्ट है वो डालूंगा। अब देखो आप इस पर जब हाईलाइट करते हो, सॉरी होवर करते हो, तो आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिलता है ये रिच टेक्स्ट है, ये लिंक है, ये बटन है। अब यहाँ पर मैं एक लेबल डालना चाहता हूँ, मैं आपको दिखाता हूँ लेबल किस तरह का दिखता है। लेबल कुछ ऐसा दिखता है और मैं यहाँ पर जब स्क्रॉल करूँगा तो इसके अंदर का टेक्स्ट जो है मुझे एडिट करने के लिए मिल रहा है। तो मैं लिखूँगा एंटर योर नेम, ठीक है। मान लो यहाँ पर एंटर योर नेम है। अब यहाँ पर इसका जो रोल है वो मैं चेंज कर सकता हूँ और उसी के साथ साथ मैं आपको दिखाता हूँ कि किस तरह से मैं इसके ऊपर एक टेक्स्ट डाल सकता हूँ। तो यहाँ पर अगर मैं आ जाऊँ और ये डिस्प्ले टेक्स्ट है, ठीक है, लेबल डिस्प्ले टेक्स्ट, ये रिच टेक्स्ट है, ये लिंक है, ठीक है। तो इस तरह से आप लोग जो है चीज़ें कर सकते हो। अब एक चीज़ और कि आप यहाँ पर run in a new tab पर जैसे क्लिक करोगे, इन थ्री डॉट्स पर क्लिक करने के बाद, तो आप लोग को ये ऐप एट दिस पॉइंट कैसी दिख रही है वो ये यहाँ पर बताएगा। आप देख सकते हो यहाँ पर कि मेरी ऐप लोड हो रही है और यहाँ पर देखो एंटर योर नेम लिख कर आ गया है। ऑसम। एंटर योर नेम के बाद मैं यहाँ पर डालना चाहूँगा एक इनपुट, ठीक है, एक टेक्स्ट बॉक्स डालना चाहूँगा। टेक्स्ट एरिया नहीं, टेक्स्ट बॉक्स डालूंगा क्योंकि ये सिर्फ एक सिंपल सा नाम है। और इसके अंदर आप क्या प्लेस होल्डर डालना चाहते हो तो मैं यहाँ पर लिख दूंगा नेम, योर नेम, ठीक है। और यहाँ पर देखो अगर मैं इसको रीलोड करूँगा अभी तो ये मुझे दिखाएगा कि आप यहाँ पर अपना नाम डाल सकते हो, तो योर नेम, आपका जो भी नाम है वो आप यहाँ पर डाल सकते हो। अब अगर आप चाहते हो कि यार ये थोड़ा सा बड़ा दिखे तो आप लोग यहाँ पर लेआउट में मोर में क्लिक करके, यहाँ पर अपीयरेंस में मोर में क्लिक करके और यहाँ पर आपको बहुत सारे ऑप्शंस मिल जाएंगे। इसका बॉर्डर क्या हो, फोरग्राउंड क्या हो, बैकग्राउंड क्या हो। टेक्स्ट में अगर आप मोर में जाएंगे तो आपको अलाइनमेंट मिल जाता है। फिर अगर आप चाहते हो फॉन्ट साइज़ का थोड़ा सा बढ़ाना, जैसे मैं मान लो बीस रखना चाहता हूँ इसका फॉन्ट साइज़, और इसको मैं ज़रा देखता हूँ बीस फॉन्ट साइज़ रखने के बाद क्या होता है इसका। आ, मैं रीस्टार्ट कर देता हूँ इसको और ये देखो ये इस तरह से दिख रहा है। तो मेरे हिसाब से थोड़ा सा बड़ा मैं फॉन्ट साइज़ प्रेफर करूँगा, तो मैं इसको थोड़ा सा बड़ा रखना चाहूँगा, ठीक है। अब मैं यहाँ पर एंटर योर नेम कर दूंगा। एंटर योर नेम मैंने कर दिया। अब सेम चीज़ मैं क्या करूँगा कि यहाँ पर और फील्ड्स के लिए लिखूँगा। मैं आपको दिखाता हूँ क्या कह रहा हूँ मैं, ठीक है। तो यहाँ पर देखो ये जो टेक्स्ट है मैं यहाँ पर लिखूँगा, इसका यहाँ पर फॉन्ट साइज़ जो है वो मैं टू कर दूंगा, ठीक है, ट्वेंटी कर दूंगा। ट्वेंटी करा था मैंने फॉन्ट साइज़, तो मैं यहाँ पर ट्वेंटी कर दूंगा और इसके बाद मैं यहाँ पर इस तरह से ऐसे डालूंगा ये, ठीक है। तो नेम के बाद मान लो मैं यहाँ पर लेवल टू पे क्लिक करके चाहता हूँ एंटर योर वेट, ठीक है, एंटर योर वेट, और यहाँ पर टेक्स्ट बॉक्स टू में मान लो हम डाल देते हैं, मतलब कुछ भी डाल दो यार, ठीक है। मैं यहाँ पर इसका फॉन्ट साइज़ मैंने ट्वेंटी दे दिया है, हाँ, और यहाँ पर मान लो मैं यहाँ पर डालना चाहता हूँ योर वेट, और फिर इसके बाद मान लो मैं यहाँ पर और कंपोनेंट्स यूज़ करने की कोशिश करता हूँ। अगर आप इमेज वगैरह डालना चाहते हो तो आप इमेज भी डाल सकते हो। अब मैं एक चेक बॉक्स भी डाल सकता हूँ, तो मैं क्या कर सकता हूँ कि यहाँ पर एक टेक्स्ट डालूंगा और यहाँ पर लिखूंगा do you need personal training, ठीक है। तो मैं लिखूंगा do you need personal training, ठीक है, और इसको मैं एक क्वेश्चन रखूँगा और इसके बाद मैं एक चेक बॉक्स डालूंगा यहाँ पर कि भाई चाहते हो पर्सनल ट्रेनिंग कि नहीं चाहते हो। टेक्स्ट में मैं रख दूंगा यहाँ पर यस, ठीक है। मान लो मैं यहाँ पर येस रखना चाहता हूँ और अभी मैं ज़रा रीस्टार्ट करके आपको ऐप दिखाता हूँ कैसी दिख रही है। तो अभी एट दिस पॉइंट हमारी ऐप जो है ऐसी दिख रही है एंड ऑब्वियसली इसका भी जो फॉन्ट साइज़ है वो ट्वेंटी करूँगा ताकि ये थोड़ा सा कंसिस्टेंट दिखे बाकी अपनी और फील्ड से, ठीक है। और इसके बाद मान लो मैं और फील्ड्स यूज़ करना चाहता हूँ, मैं आपको दिखाना चाहता हूँ एक एक करके कि कौन कौन सी फील्ड्स हैं। फाइल लोडर है, यहाँ पर स्पेसर है, फिर उसके बाद यहाँ पर फ्लो पैनल है, रिपीटिंग पैनल है, ये सब आप लोग ट्राई कर सकते हो। ड्रॉप डाउन है, जैसे कि अगर मान लो आप तीन चार ऑप्शन देना चाहते हो तो आप ड्रॉप डाउन का प्रयोग कर सकते हो। डेट टाइम, इमेज, ये सब चीज़ें चीज़ों का प्रयोग आप लोग कर सकते हो, ठीक है। अब यहाँ पर मान लो मैं एक आउटलाइन बटन यूज़ करना चाहता हूँ और मैं कहना चाहता हूँ सबमिट, ठीक है। मैंने आउटलाइन बटन यूज़ किया और मैं इसको लेफ्ट साइड पे अलाइन करना चाहता हूँ और मैं इसका नाम रखना चाहता हूँ सबमिट, ठीक है। मैं इसको सबमिट करवाना चाहता हूँ। और अगर आप और क्वेश्चंस चाहते हैं तो आप और क्वेश्चंस भी ऐड कर सकते हैं। अगर आप लोग ये सेलेक्ट वाला चाहते हैं इसको भी आप लोग ऐड कर सकते हैं, आ, बिल्कुल सिमिलर है। और अगर आप लोग anvil की डॉक्यूमेंटेशन पर जाएंगे तो पर्सनली स्पीकिंग मैंने बहुत कम टाइम इसमें स्पेंड करके बहुत कुछ बिल्ड कर लिया इससे, तो मेरे हिसाब से this is something that will definitely excite you, ठीक है। अब मैं यहाँ पर आऊँगा, अब ये कह रहा है ड्रॉप टाइटल हेयर, तो मैं एक काम करता हूँ यहाँ पर इसका जो टाइटल है वो दे देता हूँ और मैं यहाँ पर दे देता हूँ लेवल फोर की जगह मान लो मैं जिम फिटनेस या ऐसे कुछ दे देता हूँ, ठीक है। तो मैं टेक्स्ट में यहाँ पर रख देता हूँ जिम फिटनेस, ठीक है, और रीस्टार्ट पे क्लिक करता हूँ और ये देखो जिम फिटनेस यहाँ पर आ गया, ये इसका टाइटल मैंने यहाँ पर दे दिया, ठीक है। और अगर आप कोई लिंक्स वगैरह ऐड करना चाहते हैं तो आप यहाँ पर नैव बार के लिंक्स भी ऐड कर सकते हैं। जैसे कि अगर मान लो मैं यहाँ पर ये ऐड करूँ, मान लो मैं लिख दूँ होम यहाँ पर, ठीक है, और मैं इसको रीस्टार्ट करूँ ऐप को, तो आप देखो यहाँ पर होम आ गया, ठीक है। अगर मैं और टेक्स्ट ऐड करूँ यहाँ पर, दिखाता हूँ आपको, और मान लो मैं यहाँ पर लिख दूँ अबाउट, ठीक है, तो यहाँ पर होम, अबाउट, कॉन्टैक्ट अस, वो जो चीज़ होती है ना वो चीज़ आप लोग यहाँ पर ऐड कर सकते हो। तो मैं लिख दूंगा यहाँ पर कॉन्टैक्ट अस, मतलब पूरी वेबसाइट आप लोग बना सकते हो इससे। अब आप में से अगर कई लोग ये पूछोगे मुझसे कि यार ये क्यों यूज़ करें, मैं H T M L, C S S, JavaScript क्यों ना सीखूँ, मैं अपनी स्किल को आगे बढ़ा के वो क्यों ना यूज़ करूँ, ये क्यों यूज़ करूँ। देखो कभी-कभी क्या होता है कि बहुत सिंपल यूज़ केसेस आपके सामने आते हैं, ठीक है। मोस्ट ऑफ द कंपनीज के पास, मैं मोस्ट ऑफ द कंपनीज की बात कर रहा हूँ, पैसों का इतना ज़्यादा कंस्ट्रेंट नहीं होता है। अगर आप लोग उनको कोई पेड सर्विस भी दे दो ना और आप उनसे कहो कि यार आपका काम बहुत कम टाइम में हो जाएगा, तो उनको टाइम बचाना होता है, उनको हैसल बचानी होती है। वो चाहते हैं कि टाइम बचे, रिसोर्स बचे और काम हो जाए। और इस तरह की चीज़ अगर आप लोग बनाओगे python की मदद से, 20 मिनट में, 10 मिनट में अगर इस तरह की वेबसाइट बन रही है तो वाई नॉट, ठीक है। ये पॉइंट है। अब यहाँ पर क्या ये Web Development को रिप्लेस कर रहा है? एब्सोल्युटली नॉट, ठीक है, ये भी मैं आपको बता दूँ। But why is this useful? This is useful because अगर आपने सिर्फ python सीखी है, प्रोग्रामिंग स्टार्ट की है, आप वेबसाइट बना सकते हो, ठीक है, which is a very game changing thing. अब अगर मैं चाहता हूँ कि इस सबमिट बटन को थोड़ा डार्क बनाना या फिर इसका अलाइनमेंट चेंज करना या इसका बॉर्डर चेंज करना, या अगर मैं इसको फील्ड बटन बनाना चाहता हूँ तो ऐसे कर सकता हूँ। तो आप यहाँ पर बहुत सारे ऑप्शन हैं, उनको एक्सप्लोर कर सकते हो। But for now I restart and my U I is done. This is my U I. अब डेफिनेटली आप इसमें दो तीन फील्ड्स और डालोगे। फील्ड्स को ऐड करना बेहद आसान है। आपने यहाँ पर टेक्स्ट डालना है, मान लो मैं यहाँ पर डालना चाहता हूँ, मैं इसको ज़रा ऊपर डालना चाहूँगा ऐसे, ठीक है। मान लो मैं लेबल में डालना चाहता हूँ, इसका फॉन्ट साइज 20 कर दूँ पहले। Definitely you got the point यार, ठीक है। मैं इसमें बहुत ज़्यादा टाइम स्पेंड नहीं करना चाहता, बहुत सारी फील्ड्स ऐड कर रहे हैं, मैं आप कर लोगे ऐड। अब मैं यहाँ पर टेक्स्ट में मान लो लिखता हूँ, अ, योर एड्रेस, ठीक है, आप अपना एड्रेस डालें यहाँ पर। और मैं इस बार टेक्स्ट एरिया का प्रयोग करूँगा, थोड़ा सा वैरायटी दिखाऊंगा यहाँ पर, ठीक है। तो मैं यहाँ पर टेक्स्ट एरिया का प्रयोग करूँगा और I think do you need personal training, yes, ये बिल्कुल ऐसे सही लग रहा है, ठीक है। और यहाँ पर enter your full address, enter your full address. और यहाँ पर अब मैं क्या करूँगा, ई को थोड़ा कैपिटल करूँगा, रीस्टार्ट करूँगा, आप देखता हूँ कैसी दिख रही है अभी। तो हाँ, do you need personal training, यहाँ पर यस या नो में इंसान चेक या अनचेक कर सकता है इसको, आप देख सकते हो यहाँ पर, ठीक है, और कंटिन्यू कर सकता है, ठीक है। I might as well do something like this, ठीक है। तो ये चीज़ आपके ऊपर डिपेंड करती है बिल्कुल कि आप इसको कैसे देखना चाहते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो, मैं इसको रीस्टार्ट करूँगा। उप्स, मैंने स्टॉप क्यों कर दिया यार, इसको गलती से क्लिक हो गया, ठीक है। रन इन न्यू टैब करूँगा, दोबारा से मेरी ऐप यहाँ पर आ गई। Do you need personal training, अगर आपको येस करना है तो आप येस पे क्लिक कर दें, ठीक है। और इसके बाद ये जो हमारा फॉर्म है वो बन चुका है, ठीक है। अब अगर आप लोग चाहते हैं कि जो आपकी वेबसाइट है उसकी हेडिंग यहाँ पर आई है ना, बेसिकली एक नैव बार बनाया गया, आप देख सकते हो यहाँ पर ये ना एक नैव बार बनाया गया। आप यहाँ पर क्लिक करोगे अगर तो ये एक तरह से नैव बार है आपका। यहाँ जिम फिटनेस पे आप क्लिक करोगे अगर तो ये एक तरह से जो लेफ्ट साइड पे लोगो होता है वो है, और ये राइट साइड पर जो नेविगेशन बार्स होते हैं वो है। अगर आप चाहते हो एक हेडिंग देना तो आप कुछ ऐसा कर सकते हो, इसको एक हेडिंग दे सकते हो, इसको अलाइन सेंटर करके आप join the best gym in the टाउन, आप कुछ ऐसा कर सकते हो। और इसका मान लो मैं फॉन्ट साइज़ बाईस देना चाहता हूँ, थोड़ा सा बड़ा, और अलाइन इसका सेंटर। और आप देखो इसको मैं जैसे ही रीस्टार्ट करूँगा, join the best gym now, you might as well make it twenty eight या थर्टी, वो वो आप देख लेना क्या सही लग रहा है, बट मैं इसको अभी ट्वेंटी एट करके थोड़ा और बड़ा करना चाहूँगा और ये मेरे हिसाब से बिल्कुल सही दिख रहा है, ठीक है। तो यार यूआई पे मैंने काफ़ी टाइम स्पेंड कर दिया। अब मैं जल्दी से आ जाऊँगा और बात करूँगा मेन चीज़ की, और वो है एक डेटाबेस क्रिएट करने की। तो डेटाबेस क्रिएट करने के लिए आपको यहाँ डेटा पे क्लिक करना है। एक डिफ़ॉल्ट डेटाबेस ऑलरेडी एडेड होगा, बट मैं यहाँ पर एक नई टेबल ऐड कर रहा हूँ यहाँ पर, और मैं यहाँ पर इसका नाम जिम रख देता हूँ, ठीक है। ये टेबल का नाम जिम है। एक नया कॉलम ऐड करूँगा, क्या क्या है, नेम है, वेट है, एड्रेस है। तो मैं यहाँ पर लिखूँगा name text, create text column name, ठीक है। एक नेम मैंने कर दिया, फिर ऐड टेक्स्ट कॉलम, और यहाँ पर मैं कर दूँगा एड्रेस, या फिर मैं एक टेक्स्ट कॉलम ना करके एक इंटीजर ऐड करूँगा, इसको मैं एड्रेस बना देता हूँ फ़िलहाल के लिए। फिर इसके बाद ऐड नंबर कॉलम में करूँगा, और नंबर कॉलम करने के बाद वेट हो जाएगा, और इसके बाद यहाँ पर प्लस करूँगा, ऐड ट्रू फॉल्स कॉलम करूँगा, और इसका नाम मैं रखूँगा personal training, add true false column, और इसका नाम मैं रखूँगा पर्सनल, ठीक है। पर्सनल मतलब कि पर्सनल ट्रेनिंग चाहिए बंदे को, नहीं चाहिए, ठीक है। और मेरे हिसाब से दैट्स अबाउट इट. एक दो तीन चार, चार फील्ड्स हैं हमारे पास, चारों फील्ड्स बन गई हैं, ठीक है। अब ये काम हमने कर लिया, डेटाबेस हमारा बन चुका है। अब हम आएंगे सर्वर साइड कोड में। हमें अपनी ऐप के सर्वर साइड कोड में लिखना है, और यहाँ पर हम करेंगे click add server module. Server module का मतलब ये है कि ये कोड सर्वर साइड पर रन करेगा। सर्वर साइड पर आप क्यों रन करना चाहोगे? बिल्कुल फ्रंट एंड बैक एंड वाली बात आ गई। अब जो Python वाले लोग होते हैं ना, उनको बहुत ज़्यादा अंडरस्टैंडिंग होती नहीं है कि वेबसाइट्स कैसे काम करती हैं इस बात की। तो मैं आप लोगों को बता दूं ज़रा कि वेबसाइट कैसे काम करती है। जो आपका ब्राउज़र है वो फ्रंट एंड है, जो कोड उसको भेजा जाता है ब्राउज़र को वही दिखता है। बैक एंड में किस तरह से वो कोड जनरेट किया गया है ये ब्राउज़र को नहीं दिखता है, और ये वही कोड है जो आपका सर्वर पर रन हो रहा है। आपके सर्वर पर क्या चीज़ एग्जीक्यूट हो रही है, किस तरह से डेटा सेव हो रहा है, कहाँ हो रहा है, डेटाबेस का है, डेटाबेस का पासवर्ड का है, ये सब बैक एंड होल्ड करता है। और यहाँ पर मैं जो है बैक एंड लिखने वाला हूँ। अब यहाँ पर आप लोग देखो कि अब anvil dot server dot callable ये जो मेथड है इसको चला सकते हो। अगर मैं इसको पढ़ूँ, this is a server module, और ये anvil के सर्वर पर रन करता है, यूजर के ब्राउजर पर रन नहीं करता है। To allow anvil dot server dot call to call functions here we mark them will anvil dot server dot callable, यानी कि हम कॉलेबल फंक्शंस यहाँ पर बनाते हैं। तो मैं सिंपली क्या करूँगा कि लिखूंगा anvil dot server dot callable, और यहाँ पर मैं स्टोर या फिर सबमिट, एक सबमिट नाम से फंक्शन बनाऊंगा। ये जो सबमिट है ये लेगा नेम लेगा, वेट लेगा, एड्रेस लेगा, और उसी के बाद पर्सनल लेगा। पर्सनल मतलब कि पर्सनल ट्रेनिंग चाहिए कि नहीं चाहिए, ठीक है। ये चार चीज़ें लेगा। अब मैं यहाँ पर आ जाऊँगा। यहाँ पर आने के बाद मैं दो चीज़ें करूँगा। एक तो चीज़ ये कि मैं अपने फ्रंट एंड से इन वैल्यूज़ को लेकर आऊँगा, और फिर इसके बाद मैं एक नोटिफिकेशन दिखाऊंगा यूज़र को। फिलहाल के लिए मैं यहाँ पर क्या करूँगा, फिलहाल के लिए पास लिख दूंगा, ठीक है। और पास लिखने के बाद मैं यहाँ पर क्लाइंट कोड पे आऊँगा, सबमिट पर क्लिक करूँगा। नीचे स्क्रॉल करोगे आप तो यहाँ पर आपको क्लिक मिलेगा कि भाई जब क्लिक किया जाए इस बटन पर तब आप लोग क्या चाहते हो कि क्या हो। अब ये आ गया मेरा क्लाइंट साइड वाला code. This method is called when the button is clicked, ठीक है। तो मैं क्या करूँगा, मैं ये चाहूँगा कि जब भी कोई भी इंसान क्लिक करे तो ये वाला फंक्शन जो है वो चले, ठीक है। तो ये फंक्शन चलेगा जब भी क्लिक किया जाएगा तब। अब यहाँ पर मुझे तीन चीज़ें चाहिए, इनफैक्ट चार चीज़ें चाहिए। पहली चीज़ क्या है, पहली चीज़ है मेरे पास नेम, ये हो जाएगा सेल्फ डॉट और इसका नाम मुझे देखना पड़ेगा क्या है। तो मैं जैसे ही आ, अपने यहाँ पर जाऊँगा, कहाँ पर जाऊँगा, इसके क्लाइंट कोड में मैं ये वाली टैब बंद करता हूँ। मैं बेसिकली ये चाहता हूँ कि मुझे इसके डिज़ाइन में ये मिल जाए क्या, ये टेक्स्ट बॉक्स वन है, ये टेक्स्ट बॉक्स टू है, ये टेक्स्ट एरिया वन है, ठीक है। ये मुझे याद रखना है, जस्ट फॉर द टाइमिंग याद रखना है, मतलब ऐसा नहीं है रट्टा लगाना है इसका, ठीक है। मैं यहाँ पर स्प्लिट पे आऊँगा और यहाँ पर मैं लिखूँगा सेल्फ डॉट और ये क्या था, तो मैं बड़ी जल्दी भूल जाता हूँ यार, बड़ा बड़ा भुलक्कड़ हूँ मैं। टेक्स्ट बॉक्स वन था ये, ठीक है। Text box one, text box one dot text, ठीक है। सिमिलरली मैं ले लूँगा वेट, वेट हो जाएगा सेल्फ डॉट और मैं इसके बाद यहाँ पर लिखूँगा टेक्स्ट बॉक्स टू और मैं यहाँ पर लिख दूँगा डॉट टेक्स्ट, ठीक है। और ये एक स्ट्रिंग होगी ऑब्वियसली, ठीक है। अब यहाँ पर क्या दिक्कत आ रही है, कोई दिक्कत नहीं आ रही है। अब ये यहाँ पर मैं एड्रेस भी करूँगा self dot text area one dot text and similarly मैं यहाँ पर लिखूँगा personal is equal to self dot check box one dot checked, जो कि मुझे बूलियन देगा, ठीक है। अब मैं आ जाऊंगा अपने सर्वर मॉड्यूल में। सर्वर मॉड्यूल में आने के बाद मैं क्या करूंगा, मैं यहाँ पर लिखूंगा app tables, app tables dot gem और डॉट एड्रो। तो मैं यहाँ पर लिखूंगा name is equal to name, address is equal to address और personal is equal to personal और weight is equal to weight, ठीक है, weight is equal to weight, ये मैंने लिख दिया, ठीक है। तो मैंने बेसिकली क्या किया, मैंने कहा कि यार करो क्या कि ये वाली जो मेरी टेबल है जो कि डेटाबेस मैंने बनाया इसमें ये सारी चीज़ें ऐड कर दो, ठीक है। दैट्स अबाउट इट, सिर्फ मैंने इतना किया। अब इसके बाद मैं क्या करूँगा कि यहाँ पर आऊँगा और इस फंक्शन को कॉल करूँगा, यानी कि मैं क्या करूँगा, लिखूँगा anvil dot server dot call और मैं यहाँ पर लिखूँगा भाई सबमिट को कॉल कर दो, क्योंकि सबमिट मेरा एक फंक्शन है और मैं इसको सारी एंट्रीज पकड़ा दूंगा। तो मैं कहूँगा भाई नेम इज इक्वल टू हो जाएगा आपका नेम, ठीक है, और आपका वेट हो जाएगा, वेट इज इक्वल टू हो जाएगा weight, and similarly address is equal to हो जाएगा आपका एड्रेस, एंड पर्सनल आपका हो जाएगा क्या, personal is equal to personal, ठीक है। तो मैंने यहाँ पर कुछ इस तरह से दे दिया। अगर आपको Python आती है तो आपको पता होगा फंक्शन आर्ग्यूमेंट्स आप ऐसे इस तरह से भी दे सकते हो और ये चारों चीज़ें पास हो जाएंगी यहाँ पर, ठीक है। अब ये करने के बाद मैं एक नोटिफिकेशन भी दिखाना चाहूँगा कि यार आपका डेटा ऐड हो चुका है, तो वो नोटिफिकेशन दिखाने के लिए भी हम लोग कोड लिखेंगे। ऐसा हम लोग इसलिए कर रहे हैं क्योंकि हम चाहते हैं कि यार यूज़र को भी पता चल जाए कि उसका काम हो गया है। तो मैं यहाँ पर जल्दी से फॉर्म वन पे आऊँगा और यहाँ पर लिखूँगा नोटिफिकेशन और यहाँ पर लिखूँगा योर डेटा और या फिर योर Response has been recorded और ये करने के बाद मैं सिर्फ इतना लिखूंगा और डॉट शो कर दूंगा, ठीक है। अब इसमें आप टाइम आउट वगैरह बहुत सारे ऑप्शन हैं, वो सब चीज़ें एक्सप्लोर कर सकते हो, बस बड़ा अभी के लिए मैं सिर्फ इतना ही करूँगा। अब मैं रीस्टार्ट पर क्लिक करूँगा तो आप लोग देखो यहाँ पर मैं यहाँ पर हैरी लिख देता हूँ, वेट लिख देता हूँ, माई एड्रेस लिख देता हूँ। यहाँ पर ना शायद इसकी डिफ़ॉल्ट वैल्यू कुछ लिखी हुई है, उसको मैं ठीक करूँगा अभी। This is my address लिखूंगा, do you need personal training को येस कर देता हूँ फिलहाल के लिए, और सबमिट पर क्लिक करता हूँ। और देखो यहाँ पर this app has experience error आ गया। मैं देखता हूँ कि क्या दिक्कत आ रही है। ये कह रहा है weight is a number, can not set it to a string. Okay, तो यहाँ पर वेट एक नंबर था, तो मुझे क्या करना पड़ेगा ना कि इसको इंटीजर में टाइप कास्ट करना पड़ेगा। तो मैं कोई बात नहीं, इसको इंटीजर में टाइप कास्ट कर दूंगा, कोई ज़्यादा दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है। तो मैं अभी यहाँ पर रीस्टार्ट करूँगा पहले आपको, फिर इसके बाद ही सबमिट करूँगा, ठीक है। तो मैं यहाँ पर नेम में नेम लिख देता हूँ, वेट में लिख देता हूँ, एड्रेस में ए डी डी ये लिख देता हूँ, इसको येस कर देता हूँ, ठीक है। और मैं सबमिट पर क्लिक करूँगा तो your response has been recorded आ जाएगा। अब मैं अगर आप लोगों को यहाँ पर अपना डेटाबेस दिखाऊँ और इसको रिफ्रेश करूँ, रिफ्रेश कैसे करोगे आप डेटाबेस को, मैं दिखाता हूँ। जिम पे क्लिक करो आप और इसको रिफ्रेश कर लो इस तरह से। देखो यहाँ पर नेम ऐड वेट थर्टी फोर और ये ट्रू आ गया। एक बार इसको फॉल्स के साथ भी कर लेते हैं रिकॉर्ड, नेम टू कर लेते हैं इसको, और यहाँ पर कुछ और मैं कर देता हूँ और इसको मैं सबमिट करता हूँ। एक बार फॉल्स के साथ सबमिट करता हूँ, ठीक है। Your response has been recorded. तो अभी मैं इसको अपने डेटा को रिफ्रेश करूँ तो देखो ये सारी एंट्रीज जो है यहाँ पर रिकॉर्ड हो रही हैं, which means our app is working. अब मैं आप लोग को बताता हूँ कि अगर आप लोग ईमेल सेंड करना चाहते हो तो वो कैसे कर सकते हो। तो ईमेल सेंड करने के लिए आप लोग को ईमेल मॉड्यूल को पहले इनेबल करना पड़ेगा। तो यहाँ पर आप ऐड पर क्लिक कर सकते हो, ईमेल पर क्लिक कर सकते हो और आपका ईमेल मॉड्यूल जो है वो इनेबल हो गया। अगर आप लोग कस्टम मेल सर्वर वगैरह यूज़ करना चाहते हो, एडवांस यूज़र हो, तो वो भी कर सकते हो, ठीक है। तो ये करने के बाद आपने करना क्या है कि वापस से आना है अपने सर्वर मॉड्यूल पे, और यहाँ पर मैं क्या करूँगा, लिखूंगा anvil dot email dot send, और मुझे यहाँ पर दो तीन चीज़ें करनी पड़ेगी। मैं किसको ईमेल भेजना चाहता हूँ, तो मैं यहाँ पर अपना ईमेल एड्रेस डालूंगा। फिर इसके बाद मैं सब्जेक्ट जो है वो लिखूंगा योर रिस्पॉन्स, या फिर लिखूंगा रिस्पॉन्स फ्रॉम anvil ऐप। फिर इसके बाद क्या चीज़ आती है, टेक्स्ट की, भाई आपका जो ये है ईमेल है वो क्या है। तो बैक फ्रॉम में इसको एक एफ स्ट्रिंग बना देता हूँ, आप एक एफ स्ट्रिंग यूज़ कर सकते हो। रिमेंबर कि आप लोग Python यूज़ कर रहे हो, विच इज़ द ब्यूटी. और मैं लिखूँगा फीडबैक फ्रॉम नेम, और फिर मैं लिखूँगा वेट इज़, मान लो मैं यहाँ पर वेट डाल दूँ, और फिर एड्रेस एंड ही या फिर एंड they live at, और यहाँ पर एड्रेस डाल देता हूँ। मतलब आप किसी भी तरह से कर सकते हो इसको, ठीक है। मैंने यहाँ पर एड्रेस डाल दिया, फीडबैक इज, और यहाँ पर मैं फीडबैक डाल दूंगा, ठीक है, क्योंकि मेरे पास एज अ Python वेरिएबल ये फीडबैक है ही है, ठीक है। ऑब्वियसली आप लोग इसको अच्छी तरह से फॉर्मेट कर सकते हो, बहुत सारी चीज़ें जो की जा सकती हैं। मैंने यहाँ पर सिंपल से इसको लिख दिया है, ज़रा सी फॉर्मेटिंग ठीक करता हूँ इसको, इस तरह से लिख देता हूँ ताकि दिखे आपको, हॉरिजॉन्टल स्क्रॉल बार ना दिखे, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने anvil dot email dot send कर दिया है, टू कर दिया, सब्जेक्ट कर दिया, टेक्स्ट कर दिया। Is there anything else I am missing? I don't think so. अब बी सी सी वगैरह ऐड कर सकते हो, इसमें ऑप्शंस हैं, ठीक है, वो देख लेना आप लोग, ठीक है, इतना आप देख ले, देख लेना, देख सकते हो आप लोग। अब मैं जल्दी से क्या करता हूँ कि इसको टेस्ट कर लेता हूँ। तो मैं रीस्टार्ट करूँगा अपनी ऐप को, और यहाँ पर मैं लिख देता हूँ नेम में हैरी, फिर वेट में लिख देता हूँ थर्टी फोर, एड्रेस में लिख देता हूँ थर्टी फोर, मैं कुछ भी एड्रेस लिख देता हूँ यहाँ पर, जामुन नगर, मैंगोबाद और इंडिया, ठीक है। और do you need personal training? Oh yes, I need personal training, ठीक है। अब यहाँ पर एक और एरर आ गया यार, this app is experience error. तो यहाँ पे कह रहा है name feedback is not defined. I think feedback नहीं था यार, फीडबैक इज फीडबैक नहीं था यार, हमारा था पर्सनल, ठीक है। मैंने यहाँ पर एड्रेस लिखा and they live at address, और इसके बाद मैं लिख दूंगा पर्सनल ट्रेनिंग रिक्वायर्ड, ठीक है। यहाँ पर मैं लिखूंगा पर्सनल ट्रेनिंग रिक्वायर्ड, और यहाँ पर मैं पर्सनल लिख दूँगा। कोई चीज़ मिस तो नहीं कर दी मैंने? नेम हो गया, वेट हो गया, एड्रेस हो गया, और यहाँ पर ये हो गया, ठीक है। आप रीस्टार्ट करते हैं, आपको अब चलेगा बिल्कुल मस्त ही है, ठीक है। तो मैं यहाँ पर लिखूंगा नेम, यहाँ पर मैं लिखूंगा वेट अपना टू थर्टी फोर किलो, फिर उसके बाद मैं लिखूंगा एट्टी नाइन मैंगोबाद पीच कॉलोनी और यहाँ पर इंडिया, ठीक है। और मैं पर्सनल ट्रेनिंग चाहिए कि नहीं, मैं येस करूँगा, सबमिट पर क्लिक करूँगा, और इस बार भाई प्लीज़ सबमिट हो जाना anvil यार, ठीक है। Response has been recorded. Let's see कि ये यहाँ पर आया कि नहीं। तो मैं अपनी इस डेटाबेस टेबल पर क्लिक करूँगा, रीलोड करूँगा, ये मैंगोबाद वाला एड्रेस आया मेरा कि नहीं, हाँ आ गया, ठीक है। और क्या मेरा ईमेल जो है वो आया, वो मुझे देखना पड़ेगा अपनी ईमेल में, ठीक है। तो मैं ज़रा जल्दी से ना ईमेल अपना चेक कर लेता हूँ और आप लोग को बताऊँगा मैं कि मेरे पास ईमेल आया कि नहीं आया, ठीक है। तो हाँ यार मेरे पास ईमेल आ चुका है, ठीक है। और मैं आपको दिखाता हूँ ये किस तरह से दिखता है मेरा ईमेल। ये देखो, ये है email response from Anvil app, और ये कुछ इस तरह से आ रहा है, ठीक है, जैसे कि आप देख सकते हो। तो कुछ इस तरह से जो है आप लोग anvil यूज़ कर सकते हो और यहाँ पर ये जो है आपको इस तरह से मिल जाएगा। अब एक चीज़ और होती है यहाँ पर कि जो ईमेल कोटा है वो पेड ऐप में आपको मिलेगा देखने को। देखो कुछ फीचर्स हैं इसमें जो कि आपको ऑब्वियसली इनके लिए पे करना पड़ेगा, but at the very basic level you can build your apps using Python, जो कि एक बहुत बड़ी ब्यूटी है। तो क्या ये अच्छी चीज़ है, बुरी चीज़ है, यूज़ करनी चाहिए, नहीं करनी चाहिए, अपना ओपिनियन आप लोग बताओ यार, डिस्कस करते हैं, ठीक है। मैं मैं ओपन हूँ to discuss this in the comment section. मैं पर्सनली क्या इसको यूज़ करता हूँ? येस मैं यूज़ करता हूँ। कब यूज़ करता हूँ? भाई जब Python लिखने का मूड हो, मस्ती मस्ती में कोई सिंपल सी ऐप बनानी हो, किसी ने कह दिया भाई फॉर्म बनाओ, मैं तो यार इसी का यूज़ करके बनाता हूँ, ठीक है। और अगर आप इसको सुपर चार्ज करना चाहते हो पेड प्लान से, वो भी कर सकते हो। बाय द वे, आप में से कई लोग सोच रहे होंगे यार ये डिस्ट्रीब्यूट कैसे करूँ लोगों को, क्या ये लिंक भेजूँ? नहीं, you can publish this app. Publish का मतलब कि आप पब्लिश पर क्लिक करें, पब्लिश का मतलब आप होस्ट कर दो इसको, anvil आपको फ्री में होस्ट करके देगा, जो कि मुझे एक और ब्यूटी लगती है इसकी। पब्लिश this app पर क्लिक करते हैं and it's as simple as that, publish हो चुकी है। ये देखो यहाँ पर आपका जो यूआरएल है वो आपको मिल गया है, ठीक है। अब आप कस्टम डोमेन भी लगा सकते हो यहाँ पर, ऑब्वियसली आपको उसके लिए पे करना पड़ेगा, बट यार ये जो ऐप है, अगर मैं अपनी इनकॉग्निटो ऐप खोल के आप लोगों को दिखाऊं और मैं इसको पेस्ट करूं, it works, ठीक है। एक आ, मैं इस फॉर्म को ज़रा सबमिट करके भी आपको दिखा दूं। मैं लिखूंगा फ्रॉम इनकॉग्निटो, और फ्रॉम इनकॉग्निटो जैसे ही मैं लिखूंगा मेरा यहाँ पर डेटा आ जाएगा, ठीक है। आ, मैं इनकॉग्निटो लिखता हूँ, वेट 23 और इनकॉग्निटो एड्रेस, ठीक है, शिफ्ट एंड करूँगा, नीड पर्सनल ट्रेनिंग। मैं एक काम करता हूँ, इसको येस ही कर देता हूँ, सबमिट किया एंड अब मैं यहाँ पर आऊँगा और देखूँगा कि भाई मुझे मिला यहाँ पर कि नहीं मिला। टेबल पर क्लिक करूँगा, रिफ्रेश करूँगा डेटा अपना, इनकॉग्निटो एड्रेस मैंने दो बार एक्चुअली क्लिक कर दिया था उस पर सबमिट पे, but this is how it works यार, ठीक है। I hope कि समझ में आ गया आप सभी को किस तरह से ये यूज़ होता है, किस तरह से आपको यूज़ करना है। और ईमेल वाली चीज़ भी I hope आप लोगों को समझ में आ गई होगी कि ईमेल किस तरह से आप लोगों को सेंड करना है। uh, क्या ओपिनियन है आप लोगों का यार, मुझे ज़रूर बताना नीचे कमेंट सेक्शन में, मैं आप लोगों के ओपिनियन का इंतज़ार करूँगा। और क्या आप लोग को इस तरह की ऐप को यूज़ भी करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए, ये भी मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में बताना। बाकी definitely H T M L, C S and and JavaScript बहुत सारे लोग पूछेंगे तो यार मैं क्या H T M L, C S S, JavaScript सीखना छोड़ दूँ क्या? नहीं यार, for very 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 complex applications आप लोगों को वो यूज़ करना ही पड़ेगा। एंड anvil की अगर मैं बात करूँ तो आप लोग ई कॉमर्स वेबसाइट जैसी चीज़ें भी बना सकते हो anvil से, ये भी बहुत पावरफुल है, ठीक है। तो अपना अपना यूज़ केस है सबका। अगर आप लोग सिर्फ Pure Python में रहना चाहते हो और आप लोग इसको इसकी ईज़ के साथ रहना चाहते हो, सारे पेड फीचर्स भी अगर आप लोग यूज़ करना चाहते हो तो उसके कर सकते हो।
और करने के बाद आप लोगों को बहुत सारी चीज़ें अनलॉक हो जाएंगी इसमें, और इसमें ही आपके लिए बहुत सारी चीज़ें आसान हो जाएंगी। बट अगर आप लोग चाहते हो कि कंट्रोल आपके हाथ में रहे, एक एक चीज़ आप चेंज करना चाहते हो, H T M L C S S JavaScript is the way to go, ठीक है। I hope कि आप लोगों को समझ में आ गई ये चीज़, इसको ज़रूर ट्राई आउट करो और मुझे बताओ यार कि कैसी लग रही है। आप में से आ, कई लोग ट्राई आउट नहीं करते हैं, मैं चाहता हूँ ट्राई आउट करके मुझे बताओ कि भाई ये कैसी है चीज़, अच्छी लगी आपको, नहीं लगी, यूज़ करनी चाहिए नहीं करनी चाहिए। तो यार ये सारी चीज़ें मुझे आप लोगों से जाननी है। अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही guys. Thank you so much guys for watching this video and I will see you next time.